Class one मैथ्स रिवीजन of चैप्टर 12 time and calendar. Reading time. Students देखो यहाँ पे आपको एक क्लॉक की पिक्चर दी गई है। क्लॉक होती है आपकी घड़ी, जिसमें हम समय टाइम देखते हैं। तो बच्चा देखो, आप जानते हो एक क्लॉक में वन से लेके ट्वेल्व तक नंबर्स होते हैं और इसके टू हैंड्स होते हैं, मतलब इसमें दो सुई होती है, एक छोटी सुई एक बड़ी सुई। जो आपकी छोटी सुई होती है वो आपका आवर हैंड होता है, जो बड़ी सुई होती है वो मिनट हैंड होता है। इसके अलावा देखो एक और सुई होती है जो बिल्कुल पतली सी होती है, लंबी सी होती है, लगातार वो चलती रहती है, वो आपका सेकंड्स का हैंड होता है। तो यहाँ पे देखो बच्चा क्या है, आपको यहाँ पे टाइम रीडिंग में दिखाया गया है और क्लॉक में टाइम को कैसे रीड करें। तो बच्चा देखो यहाँ पे क्या है, जो मिनट हैंड है, बड़ी वाली सुई है वो आपकी ट्वेल्व पे है और छोटी सुई देखो आवर हैंड है आपका सेवन पे। It means क्या टाइम हुआ है, सेवन ओ क्लॉक, मतलब सात बजे है। ओके बच्चा याद रखना, जब भी आपकी बड़ी सुई मिनट हैंड ट्वेल्व पे होगा तो छोटा वाला हैंड आवर हैंड जिस नंबर पे है वो टाइम हुआ है। जैसे देखो यहाँ दिया गया है read and write the time. देखो छोटा हैंड थ्री पे, बड़ा ट्वेल्व पे, तो थ्री ओ क्लॉक, छोटा वन पे, बड़ा ट्वेल्व पे, वन ओ क्लॉक, छोटा फोर पे, बड़ा ट्वेल्व पे, फोर ओ क्लॉक, छोटा सिक्स पे, बड़ा ट्वेल्व पे है, सिक्स ओ क्लॉक। तो याद रखना जब बड़ा वाला हैंड मिनट हैंड ट्वेल्व पे है तो छोटा हैंड जिस नंबर पे होगा उतने ओ क्लॉक आपके हो रहे होंगे। आगे देखिए अब दिया गया है, अब बच्चे आपको टाइम दिया गया है, उस टाइम को देख के आपको क्या करना है, जो ये क्लॉक्स आपको दी गई हैं इसमें आवर हैंड छोटे वाली सुई आपको बनानी है। तो देखो जो मिनट हैंड है, बड़ी सुई है, सब सारी वो ट्वेल्व पे आपकी। तो देखो फर्स्ट क्लॉक में थ्री ओ क्लॉक आपको करने, तीन बजाने हैं। तो बच्चा देखो बड़ा हैंड तो आपको ट्वेल्व पे ही रहेगा, सब में ट्वेल्व पे दिया भी गया है आपको। अब छोटी सुई कैसे बनाओगे आप, थ्री ओ क्लॉक बजाने के लिए छोटी सुई आप थ्री पे बनाएंगे, फिर टू ओ क्लॉक करने के लिए छोटी सुई टू पे, एट ओ क्लॉक के लिए एट पे, नाइन के लिए नाइन पे, सिक्स ओ क्लॉक के लिए सिक्स पे, टेन ओ क्लॉक के लिए टेन पे। तो बच्चे टाइम में इतना ही। अब सेकंड टॉपिक आता है आपका, देखो कैलेंडर। कैलेंडर में देखो क्या होता है आपका, कैलेंडर हमें डेट्स, डेज, मंथ्स के बारे में बताता है, इसमें यही सब होता है। तो पहले हम डेज़ के बारे में पढ़ते हैं। जैसा कि आप जानते हो वन वीक में आपके सेवन डेज़ होते हैं। अब हम डेज़ ऑफ द वीक पढ़ते हैं। देखो मंडे आपका first day of the week है, यानी सप्ताह का पहला दिन है मंडे, फिर Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. आप सभी को ये डेज़ याद भी होंगे। तो याद रखना Monday is the first day of the week. जो मंडे है वो सप्ताह का, वीक का फर्स्ट डे है, पहला दिन है। ट्यूसडे सेकंड है, वेनसडे थर्ड है, थर्सडे फोर्थ है, फ्राइडे फिफ्थ है, सैटरडे सिक्स है और संडे सेवेंथ है, मतलब लास्ट डे है। अब देखो आगे अब बच्चे क्या करना है आपको, मंथ ऑफ द ईयर देखो यहाँ दिए गए हैं आपको। ईयर होता है आपका साल, वर्ष। तो अब साल में कितने मंथ्स होते हैं बच्चे? मंथ्स नेम भी आपने पढ़ चुके हो, कर चुके हो, प्रीवियस क्लास में भी कर रहे हैं, जब हमने चैप्टर किया तब भी कर रहे थे। ये जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, ये सभी आपके मंथ हैं। तो वन ईयर में आपके ट्वेल्व मंथ्स होते हैं। तो आपको क्या करना है, इन मंथ्स के नेम लर्न करने हैं विद स्पेलिंग। अब हम बात करते हैं कि इन मंथ्स में डेज़ कितने होते हैं। तो देखो यहाँ पे दिया गया है जनवरी में होते हैं आपके थर्टी वन डेज़, फरवरी में ट्वेंटी एट या ट्वेंटी नाइन डेज़ होंगे। बच्चे ट्वेंटी एट डेज़ होते हैं वैसे फरवरी में आपके, लेकिन जब लीप ईयर आता है तब आपके फरवरी में एक दिन बढ़ जाता है, ट्वेंटी नाइन डेज़ हो जाते हैं। और लीप ईयर आपका हर हर चार साल में एक बार आता है। मार्च में है फिर थर्टी वन डेज़, अप्रैल में थर्टी, मई में थर्टी वन, जून में थर्टी, जुलाई में थर्टी वन, अगस्त में थर्टी वन, सितंबर में थर्टी, अक्टूबर में थर्टी वन, नवंबर में थर्टी, दिसंबर में थर्टी वन डेज़। तो बच्चे ये भी आपको याद करना है कि कौन से मंथ में कितने डेज़ होते हैं। अब देखो आगे फिल इन द ब्लैंक्स दिए गए हैं। मार्च हैज़ डैश डेज, तो बताइए मार्च में कितने डेज़ हैं? थर्टी वन डेज़, तो थर्टी वन लिखोगे। A year has dash months, one year में एक साल में कितने मंथ्स होते हैं? तो बच्चा देखो जनवरी फरवरी कितने मंथ्स हैं ये, ये होते हैं आपके ट्वेल्व मंथ्स, ट्वेल्व लिखोगे। Leap year comes every dash year, जो लीप ईयर है वो कितने सालों में, कितने हाँ हर कितने सालों में आता है? तो देखो हर चौथा साल जो होता है वो लीप ईयर होता है, तो फोर लिखोगे। जून कम्स आफ्टर, जून किसके बाद आता है बच्चे? जून देखो यहाँ पे ये रहा जून, जून किसके बाद आया? मई के बाद आया, तो मई लिखेंगे आप। Dash is the eight month of the year, eighth month कौन सा है ईयर का? तो देखो एट नंबर पे है one two three four five six seven eight, eight पे है अगस्त, अगस्त लिखेंगे। First month of the year, first है जनवरी, जनवरी लिखोगे। Last month of the year है देखो दिसंबर, तो आप दिसंबर लिखेंगे। फिर है a leap year has dash days, leap year में कितने डेज होते हैं? तो बच्चा एक ऑर्डिनरी ईयर होगा तो उसमें three hundred sixty five days होंगे, ये आपको याद रखना है। और लीप ईयर में देखो फरवरी में एक दिन बढ़ जाता है, ट्वेंटी नाइन डेज हो जाते हैं, तो इसमें भी एक दिन बढ़ जाएगा थ्री हंड्रेड सिक्सटी डेज, तो आप यहाँ थ्री हंड्रेड सिक्सटी सिक्स लिखेंगे। फिर देखो नाइन्थ है आपका July comes in between dash and dash, July जो है वो आपका किसके बीच में आता है? तो देखो बच्चा जुलाई आपका ये रहा, तो जुलाई देखो जून और अगस्त के बीच में आ रहा है, तो आप जून एंड अगस्त लिखेंगे। अब देखो आगे है tick the correct option, first day of the week is Monday, Monday को टिक करेंगे। Thursday comes just before Friday, Saturday comes just after Friday, the day comes in between Monday and Wednesday is Tuesday, Monday और वेडनेसडे के बीच में ट्यूसडे आता है।
तो बच्चे ये जो आपका चैप्टर है twelve time and calendar complete हुआ। आप इसकी रफ नोटबुक में अच्छे से प्रैक्टिस करोगे। देखो जो हमने ये डेज़ ऑफ द वीक और जो आपका मंथ्स ऑफ द ईयर पढ़ा है, कितने मंथ्स, कौन से मंथ में कितने डेज़ होते हैं, पूरे ईयर में कितने डेज़ होते हैं आपके, और इनकी spelling days of the week and months of the week, months of the year की स्पेलिंग आप अच्छे से लर्न करोगे और रफ नोटबुक में इस चैप्टर की अच्छे से प्रैक्टिस करोगे। ओके स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। आप इस चैप्टर की प्रैक्टिस कीजिए। आपसे फिर होगी मुलाकात नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर 13 के साथ। Thank you.